हेलो फ्रेंड्स, बीएससी की स्पेशल क्लास में आप सभी लोगों का एक बार फिर से मोस्ट वेलकम है। My name is Ashish Giri. दोस्तों, पिछली वीडियो के अंदर हमने डिस्कस किया था inflorescence का पार्ट वन, और पार्ट वन के अंदर हमने कवर किया था व्हाट इज inflorescence, inflorescence होता क्या है, साइमोस inflorescence और रेसिमोस inflorescence में डिफ्रेंसिएशन क्या है, साइमोस inflorescence कितने टाइप्स का होता है, रेसिमोस inflorescence कितने टाइप्स का होता है। दोस्तों, पिछली वीडियो के अंदर ये सभी टॉपिक्स मैं कवर कर चुका हूँ। आज की इस वीडियो के अंदर हम कवर करेंगे special type of inflorescence. Inflorescence के पार्ट टू के अंदर हम कवर करेंगे स्पेशल टाइप ऑफ inflorescence, जिसके अंदर हम पढ़ेंगे Cyathium inflorescence, जिसके ऊपर शॉर्ट क्वेश्चन में दो नंबर में कई बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Cyathium inflorescence, Verticillaster inflorescence and Hypanthodium inflorescence, इसके बारे में हम पढ़ने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं।
तो चलिए फ्रेंड्स, हेडिंग डाल लीजिए special type of inflorescence. Special type of inflorescence के अंदर आज हम स्टडी करेंगे basically number first Cyathium inflorescence, number second Hypanthodium inflorescence, number third Verticillaster inflorescence. और इन inflorescence से एग्जाम पेपर में कई बार क्वेश्चंस पुट आउट किए जाते हैं, शॉर्ट क्वेश्चंस। जनरली बीएससी और एमएससी के एग्जाम में या ट्वेल्थ के एग्जाम में कई बार शॉर्ट क्वेश्चन दो नंबर में या कभी-कभी एमएससी के एग्जाम में पाँच नंबर में ये पूरा टॉपिक दे देता है आपको स्पेशल टाइप ऑफ inflorescence, जिसके अंदर आप ये तीनों टॉपिक्स कवर करेंगे, Cyathium inflorescence, Verticillaster inflorescence, Hypanthodium inflorescence. तो ये एग्जाम पेपर में कई बार क्वेश्चंस रिपीट होता रहता है। और पूरे inflorescence के टॉपिक में जनरली आपसे एक, एक तो स्पाइक आपको याद करना होगा, जो कि मैं पार्ट वन के अंदर अपलोड कर चुका हूँ, उसको अच्छे से समझना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, inflorescence के बारे में वहाँ पर मैं बहुत अच्छे से समझा चुका हूँ कि किसी एक फ्लोरल एक्सिस पर, ठीक है, एक फ्लोरल एक्सिस होता है, उस पर जो फ्लावर्स का अरेंजमेंट होता है वही inflorescence कहलाता है। इतनी बात मैं बेसिकली बता चुका हूँ। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको यहाँ पर एक बेसिक आइडिया देने वाला हूँ कि एमसीक्यूज से क्वेश्चंस कैसे पूछे जाएंगे, क्योंकि कई बार आप एंट्रेंस की एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं या नीट की एग्जाम प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो उस कंडीशन में क्या होता है कि शॉर्ट क्वेश्चंस इनसे भी बन जाते हैं, जो एमसीक्यूज क्वेश्चन है वो यहाँ से भी बन जाते हैं, और किस किस तरह के बन जाते हैं उसके बारे में भी मैं यहाँ पर बात करने वाला हूँ। तो सबसे पहले आप हेडिंग डाल लीजिए Cyathium inflorescence. Cyathium inflorescence BSc के एग्जाम में कई बार पूछा जाता है, तो इसके डेफिनेशन के साथ साथ आप डायग्राम भी पुट आउट करेंगे तो डेफिनेटली आपको दो नंबर का अगर शॉर्ट क्वेश्चन है तो कंप्लीट दो नंबर मिलते हैं। ठीक है, आप एक चीज़ का ध्यान रखना एग्जाम पेपर में कि शॉर्ट क्वेश्चन से कभी भी आपके मार्क्स नहीं कटते। दो नंबर में आपको अगर दो नंबर का आपने पूरा काम कंप्लीट किया हुआ है, यानी कि आपने डायग्राम भी बनाया हुआ है, तो आपके दो नंबर में से कहीं से भी कहीं तक जीरो मतलब कि पॉइंट मार्क्स भी नहीं कटेंगे वहाँ पर। ठीक है, लेकिन अगर आप लॉन्ग क्वेश्चंस करते हैं तो आप कितना भी अच्छे से करते हैं, लगभग अगर साढ़े सात नंबर का लॉन्ग क्वेश्चन है या दस नंबर का होता है तो वहाँ पर आपको नौ नंबर मिल जाएंगे, दस में से नौ नंबर मिल जाएंगे, साढ़े सात में से आपको ज़्यादा से ज़्यादा आपको सेवन नंबर मिल जाएंगे। लेकिन कंप्लीट लाने के लिए आपको कम वहाँ पर मेहनत, काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है, हैंड राइटिंग काफ़ी साफ रखनी पड़ती है और डायग्राम भी अच्छा रखना पड़ता है। लेकिन अगर मैं शॉर्ट क्वेश्चन की बात करूँ तो यहाँ पर आप सिंपली एक डायग्राम और वहाँ पर एक्सप्लेनेशन, वहाँ पर आपको कंप्लीट दो नंबर मिल जाएंगे, तो यहाँ से आपको नंबर नहीं कटते, इस चीज़ का ध्यान रखना है। तो चलिए आइए डिस्कस करते हैं Cyathium inflorescence के बारे में।
In this type of inflorescence, सबसे पहले तो बेसिकली आपको पता चल गया है inflorescence क्या होता है कि एक जैसे ये फ्लोरल एक्सिस है, आइए इसको थोड़ा प्रैक्टिकली आपको समझा देता हूँ जिसने पिछला वीडियो नहीं देखा है। देखिए दोस्तों, ये बीच में फ्लोरल एक्सिस है, इसको हम कहते हैं पेडंकल, ठीक है। तो इस फ्लोरल एक्सिस पर ये जो फ्लावर्स के जो अरेंजमेंट है, ये रेड, रेड कलर का जो स्पॉट है ये फ्लावर्स को रिप्रेजेंट कर रहा है। इस पर फ्लावर्स का जो अरेंजमेंट होता है उसको हम inflorescence बोलते हैं। और inflorescence के बारे में पार्ट वन के अंदर काफ़ी कुछ डिटेल में बता चुका हूँ। ये मैं यहाँ पर रह गया था पार्ट टू, और पार्ट टू के अंदर हम स्पेशल टाइप के inflorescence को पढ़ रहे थे। तो in this type of inflorescence the bracts और द इन्वोल्यूकर। अब यहाँ पर इन्वोल्यूकर क्या होता है? इन्वोल्यूकर दोस्तों होता है वॉल ऑफ ब्रैक्ट, यानी कि जो ब्रैक्ट है वो आपस में फ्यूज होकर के एक चक्र की तरह एक वॉल बना रही हैं, जिसको हमने कह दिया इन्वोल्यूकर, जो कि आप यहाँ पर देखेंगे। अभी मैं इसको डायग्राम में बहुत अच्छे से समझने वाले हैं। हम यहाँ पर थियोरेटिकली आप नोट कर लें या इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। यहाँ पर हम इस यहाँ पर जो बहुत अच्छे से समझने वाले हैं। So in this type of inflorescence, the bract or the involucre fuse and form a cup-shaped structure. एक कप की तरह एक कप शेप में स्ट्रक्चर बना लेते हैं of the margin. In the central part, अगर आप इनके सेंट्रल पार्ट में देखें ऑफ the cup shaped, इस कप के सेंट्रल पार्ट में अगर आप ध्यान से देखें, you can find the female flower. यहाँ पर हमें दिखाई देगा फीमेल फ्लावर, जो कि यहाँ पर ये जो आप देख रहे हैं इसको हम बोलेंगे पेडिसल, ठीक है। अब यहाँ पर पेडंकल और पेडिसल में डिफरेंस क्या होता है, पेडंकल क्या होता है और पेडिसल क्या होता है, ये पिछली वीडियो के अंदर बता चुका हूँ और यहाँ पर भी मैं आपको बताने वाला हूँ। ये जो सेंट्रल एक्सिस है दोस्तों, इसको हम कहेंगे पेडंकल, और ये इस, इस सेंट्रल एक्सिस से ये जो अटैच है, जिसको हम लेटरल ब्रांच भी बोल सकते हैं, ये दोस्तों इसको हम कहेंगे पेडिसल। तो पेडिसल क्या है आप अच्छी तरह से आप समझ सकते हैं, ठीक है। सेंट्रल एक्सिस से जो लेटरल ब्रांच निकलती है उसको हम कहते हैं पेडिसल, ठीक है। तो यहाँ पर आप नोट करेंगे, आगे हम बढ़ते हैं, cup shaped structure of the margin. In the central part of the cup shaped structure you can find female flowers. हमें यहाँ पर सेंट्रल पार्ट पर फीमेल फ्लावर दिखाई देगा। एंड these mature earlier, और ये जल्दी मैच्योर हो जाता है। क्यों? Due to the growth of pedicel. ये जो ग्रोथ है एकदम लंबी सी एक पेडिसल आपको दिखाई देगी, और ये है फीमेल फ्लावर, ठीक है, ये है फीमेल फ्लावर, और ये इस पेडिसल की ग्रोथ की वजह से ये इस पूरे के पूरे जो कप शेप बाहर निकल जाती है, ठीक है। So due to the growth of pedicel this come out of the cup shaped structure, ठीक है, ये कप शेप स्ट्रक्चर से बाहर निकल जाती है, कम आउट यानी कि बाहर निकल जाना। सो इसकी स्ट्रक्चर में अभी यहाँ पर देखने वाले हैं, फिलहाल अभी आगे और भी पॉइंट्स नोट करेंगे। स्मॉल मेल फ्लावर, जो स्मॉल छोटे जो मेल फ्लावर हैं, सराउंडेड दिस फीमेल फ्लावर, वो जो है इसे सराउंड करते हैं, इसके चारों तरफ जो है घिरे रहते हैं, इसको घेर के रखते हैं, ठीक है। And these are also found in pedicel, और ये पेडिसल पर भी पाए जाते हैं। अगर आप यहाँ पर हम मेल फ्लावर की बात करें तो वो पेडिसल पर भी पाए जाते हैं।
So the male flowers which lie towards the centre, ऐसे मेल फ्लावर जो कि टुवर्ड्स यानी सेंटर की ओर लाई करते हैं, मैच्योर अर्लियर, वो जो है जल्दी मैच्योर हो जाते हैं किसके कंपैरिजन में, then the flower which are towards the periphery, जो पेरीफेरी पर प्रेजेंट होते हैं। और इस तरह का अरेंजमेंट जहां पर हम देखते हैं सेंट्रल पार्ट जल्दी मैच्योर हो जाता है, सेंट्रल फ्लावर जल्दी मैच्योर हो जाता है और इसके जो किनारे वाले रहते हैं जो पेरीफेरी पर प्रेजेंट है या एक्सियल में जो प्रेजेंट है वो बाद में मैच्योर होते हैं, तो उसको हम क्या कहते हैं इस तरह का अरेंजमेंट, बेसीपिटल अरेंजमेंट, करेक्ट, या एक्रोपेटल सक्सेशन। और दोस्तों इसमें आपको एक नेक्टर ग्लैंड्स भी दिखाई देगी जो कि येलो कलर की होती है। हालांकि मेरे पास येलो मार्कर नहीं था जिसके कारण मैं इसे ब्लू में शो किया हुआ है। ये नेक्टर का फंक्शन क्या होता है, ये पॉलिनेटर्स को अट्रैक्ट करता है, करेक्ट। पॉलिनेटर्स को अट्रैक्ट करने के लिए इनमें नेक्टर ग्लैंड्स भी प्रेजेंट होता है। इन्वोल्यूकर के बारे में बता चुका हूँ, ये एक ब्रैक्ट का एक जो ब्रैक्ट होते हैं आपस में फ्यूज होकर, होकर के एक वोल चक्र बनाते हैं और वो जो है कप शेप में दिखाई देता है, करेक्ट। तो ये सारे पॉइंट जो कि मेन मेन थे आपको पता होने चाहिए थे, वो मैं आपको बता चुका हूँ। उसके बाद this type, this inflorescence found in Euphorbiaceae family. दोस्तों यहाँ पर ये यूफोरबिएसी फैमिली के अंदर जो यूफोरबिया है उसके अंदर ये देखने को मिलेगा, पोइनिसेटिया के अंदर आपको देखने को मिलेगा, पेडिलेंथस के अंदर आपको देखने को मिलेगा। तो ये तीन एग्जाम्पल में से आप एक एग्जाम्पल भी अगर आप लिख देते हैं तो ये कम कंप्लीट हो जाएगा। तो आप यूफोरबिया को याद कर सकते हैं इजीली, क्योंकि ये यूफोरबिएसी फैमिली से यूफोरबिया आपको याद आ जाएगा। ये आपको डायग्राम अच्छी तरह से आपको समझना है। ये है longitudinal cyathium of euphorbia. Euphorbia का एक लॉन्गिट्यूडनल सेक्शन लिया गया है जिसमें आप ध्यान से देखें, ये जो आप दिखाई दे रहा है ये है पेडिंकल। पेडिंकल इसका मॉडिफाइड हो जाता है, आप देखेंगे मॉडिफाइड होकर के चौड़ा हो जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर इस पेडिंकल से आप देखेंगे ये पेडिसल निकला हुआ है, इस पेडिसल से बाहर आपको फीमेल फ्लावर दिखाई देगा, करेक्ट। ये नेक्टर ग्लैंड प्रेजेंट है और ये पेडिसल है लंबा सा और ये मेल फ्लावर, तो मेल और फीमेल फ्लावर प्रेजेंट है, करेक्ट। अब यहाँ पर क्वेश्चंस किस तरह से एग्जाम पेपर में, एमसीक्यूज में क्वेश्चन किस तरह से पूछे जा सकते हैं कि जब आप Cyathium inflorescence देखते हैं तो उनके अंदर मेल और फीमेल फ्लावर का जो रेशियो होता है वो किस तरह से होता है। तो मेल और फीमेल फ्लावर का रेशियो आप देखेंगे, इसमें एक तो फीमेल फ्लावर आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है, तो आप लिखेंगे वन, और यहाँ पर मेल फ्लावर कई सारे दिखाई दे रहे हैं तो आप कहेंगे मेनी, करेक्ट। तो ये वहाँ पर ऑप्शन ये वाला सही रहेगा क्योंकि वहाँ पर आपके पास सामने चार ऑप्शन दिए जाएंगे जिसमें डिफरेंट डिफरेंट रेशियो दिखाई देगा मेल और फीमेल फ्लावर का। तो उस कंडीशन में अगर ये ऑप्शन है तो आप वहाँ पर लगाएंगे, या फिर कभी-कभी एम की जगह यानी मेनी की जगह आपको एम भी लगाया जा सकता है, करेक्ट। तो यहाँ पर हमने पढ़ा Cyathium inflorescence के बारे में और एक बार इसको फटाफट रिपीट करते हैं। In this type of inflorescence, the bract or involucre fuse and form a cup-shaped structure of the margin. In the central part of the cup shape, cup shape के central part में you can find the female flower. हम यहाँ पर female flower को देखेंगे and उसके बाद You can find the female flower this mature earlier, ये जल्दी मैच्योर हो जाता है female flower and due to the growth of pedicel. क्यों? ग्रोथ पेडिसल जो है वो जल्दी ग्रोथ करता है, एक लंबा सा एक लॉन्ग पेडिसल पाया जाता है and this come out of the cup shaped structure, इस कप शेप्ड स्ट्रक्चर से बाहर आ जाता है। Small male flower surround the this female flowers and these are also found on the pedicel. The male flower which lie towards the centre, ऐसे मेल फ्लावर जो कि सेंटर में लाई करते हैं, सेंट्रली लाई करते हैं, वो जल्दी मैच्योर हो जाते हैं then किसके कंपैरिजन में, which are towards the periphery, जो पेरीफेरी पर प्रेजेंट है। And this inflorescence found in Euphorbiaceae family like Euphorbia and Poinsettia, ठीक है, पोइंसेटिया एंड उसके बाद है पेडिलेंथस। तो ये एग्जाम्पल्स हैं, आप इसको फटाफट नोट कीजिए। सो फ्रेंड्स, Cyathium inflorescence को डिस्कस करने के बाद नंबर सेकंड हेडिंग डाल लीजिए Hypanthodium, जिसे हम सिकोनियम inflorescence के नाम से भी जानते हैं। तो कभी-कभी शॉर्ट क्वेश्चन में Hypanthodium की जगह सिकोनियम inflorescence के बारे में क्वेश्चन पूछा जाए तब भी आप यही एक्सप्लेन करेंगे और फिर उसके बाद ये जो आप डायग्राम देख रहे हैं इसी डायग्राम से आप इसको रिप्रेजेंट करेंगे। तो अगर मैं इसको डायग्राम के बेस पर एक्सप्लेन करना चाहूँ तो मैं कहूँगा ये फ्लास्क शेप का होता है। जनरली इसको, इसे भी हम कप शेप से ही बता सकते हैं कि ये कप शेप फ्लास्क शेप का होता है और ये फ्लैशी होता है। इसका जो रिसेप्टिकल होता है, इसका जो मेन पेडंकल होता है वो मॉडिफाइड हो जाता है, मतलब पूरा आगे तरह से थिक हो जाता है, फ्लैशी हो जाता है। और फिर उसके बाद आप ध्यान से देखें इसमें ऊपर की तरफ जो होता है वो पोर प्रेजेंट होता है, एक छिद्र होता है जिसे हम ऑस्टियोल कहते हैं। और फिर उसके बाद इसमें तीन तरह, तीन तरह के फ्लावर्स इसमें पाए जाते हैं। नंबर फर्स्ट ऊपर की तरफ जो है वो मेल फ्लावर्स पाए जाते हैं, वो जस्ट ऑस्टियोल से, जो ऊपर की तरफ ऑस्टियोल होता है उससे जस्ट यहाँ पर मिलते जुलते जो है मेल फ्लावर पाए जाते हैं। फिर उसके बाद नीचे की तरफ अगर हम बेस में देखें तो नीचे की तरफ हमें दिखाई देंगे फीमेल फ्लावर्स, और इन दोनों के बिटवीन जो फ्लावर्स लाई कर रहे हैं उन्हें हम क्या कहेंगे, स्ट्राइल फ्लावर्स, यानी कि ऐसे फ्लावर जिन्हें, जिनका पोलिनेशन नहीं होता उसे हम स्ट्राइल फ्लावर्स बोलते हैं। तो ये जो मेल फ्लावर्स है, सपोज कोई इंसेक्ट यहाँ से एंटर करता है, जैसे फॉर एग्जांपल वास्प बर्रे, तो अगर वास्प इसके अंदर या कोई इंसेक्ट इसके अंदर एंटर करेगा तो वो अपने पंख पर या अपनी बॉडी पर ये जो मेल फ्लावर्स हैं वो इसके ऊपर अटैच हो जाएँगे। अटैच होने के बाद ये फीमेल फ्लावर्स में जाकर अगर बैठेगा तो यहाँ पर उसका पॉलिनेशन हो जाएगा। तो पॉलिनेटर्स, यहाँ पर पॉलिनेशन का प्रोसीजर किस तरह से होता है वो भी आपको पता होना चाहिए, ठीक है। तो इसमें जनरली आपको बताना है कि इसमें किस किस तरह के फ्लावर्स प्रेजेंट होते हैं, इसकी स्ट्रक्चर्स क्या होती है, उसी के बेस पर आपको एक्सप्लेन करना होता है और डायग्राम देना पड़ता है, करेक्ट। तो ये ऊपर की तरफ ओस्टियोल प्रेजेंट है, फिर उसके बाद रेड कलर में जो आपको दिखाई दे रहा है वो मेल फ्लावर्स को रिप्रेजेंट कर रहा है। नंबर सेकंड जो बीच में आपको दिखाई दे रहा है ब्लू कलर में, ये स्ट्राइल फ्लावर्स हैं, और जो ग्रीन कलर में है ये फीमेल फ्लावर है, करेक्ट। उसके बाद ये नीचे की तरफ ब्रैक्ट है एंड ये पूरा का पूरा जो फ्लेसी inflorescence एक्सिस है जिसे हम पेडंकल भी बोलते हैं, करेक्ट। तो आइए देखते हैं इसका डेफिनेशन।
It is flask shape, ये फ्लास्क शेप का होता है और इसमें फ्लैशी रिसेप्टिकल, इसका जो रिसेप्टिकल फ्लैशी होता है। ए पोर और ostiole lined by scales and short canal bearing a hair, जिसमें हेयरिंग होती है। And the receptacle bears male flower, इसका जो रिसेप्टिकल्स है, जिसके रिसेप्टिकल का जो ऑस्टियोल है वहाँ पर मेल फ्लावर्स होते हैं और female flowers toward the base. Female flower किसकी ओर होता है? बेस की तरफ। ये ऊपर तो ऊपर अपेक्स रहेगा, ये नीचे बेस रहेगा। सो टुवर्ड्स द बेस यहाँ पर फीमेल फ्लावर आपको दिखाई देंगे and sterile flower between two lie, इन दोनों के बीच में फीमेल फ्लावर होते हैं, करेक्ट। तो अब हम देखते हैं दोस्तों, यहाँ पर आपने देखा Hypanthodium फ्लावर, इसमें आपको सिर्फ इतना ही एक्सप्लेन करना है दो नंबर में। अब हम देखते हैं Verticillaster inflorescence. Verticillaster inflorescence के लिए आपको फर्स्ट जो मैंने अपलोड किया हुआ है फर्स्ट inflorescence का फर्स्ट वीडियो, उसको आपको देखना पड़ेगा ताकि आपको इसको अच्छी तरह से समझ पाएँ। It is the condensed cymose inflorescence. दोस्तों ये एक तरीके से साइमोस inflorescence का ही एक तरीके से रूपांतरण है, इसमें आपको दिखाई देगा जस्ट उसी के जैसा होता है और उसी के थ्रू हम इसको समझने भी वाले हैं। Each occurs in axil of opposite leaf having a sessile और स्लाइटली स्टॉक फ्लावर। सेसाइल फ्लावर कौन से होते हैं? जिसमें स्टॉक एब्सेंट होता है। और यहाँ पर और भी लिखा गया है कि स्टॉक अगर प्रेजेंट होता है तो वो स्लाइटली स्मॉल होता है, ठीक है, स्लाइटली छोटा सा एकदम स्टॉक प्रेजेंट होता है जिस पर फ्लावर लगे होते हैं, correct. And each inflorescence is initially dichasial. Starting में आपको वो इनिशियली वो डाइचेजियल साइम की तरह दिखाई देगा। And the two lateral sides, दो लेटरल साइड्स आपको दिखाई देंगे, become a reduce to the scorpioid cyme. हमने कल देखा था स्कॉर्पोइड और हेलिकॉइड साइम, जिसमें ये स्कॉर्पोइड साइम टाइप का होता है। The entire inflorescence appear like a cluster of sessile flower and forming a fall false whorls, यानी कि एक रॉन्ग वूल्स चक्र की तरह दिखाई देगा एट द नोड। और ये कौन शो करता है? लेमिएसी फैमिली। जैसे फॉर एग्जांपल तुलसी, तुलसी के पौधे में इस तरह का inflorescence आपको दिखाई देगा और ये तुलसी बिलोंग करते हैं लेमिएसी फैमिली से। आइए इसको डायग्राम से समझते हैं। दोस्तों मैंने आपको क्या बताया था, साइमोस inflorescence क्या होता है। जनरली उसका जो मेन फीचर्स होता है वो क्या होता है कि उसमें जो मेन एक्सिस होता है वो एक एक फ्लावर से टर्मिनेट हो जाता है, ठीक है। इसकी जो ग्रोथ होती है वो डेफिनेट होती है, करेक्ट, क्योंकि इसके मेन जो एक्सिस होता है, जैसे फॉर एग्जांपल ये पेडंकल निकला, इसका पेडंकल को ही हम मेन एक्सिस कंसीडर करते हैं, तो इसमें एक आगे की तरफ एक टर्मिनल फ्लावर होता है जो कि इसकी ग्रोथ को स्टॉप कर देता है, करेक्ट। दोनों तरफ आप देखेंगे ग्रोथ स्टॉप हो चुकी है। अब जब ग्रोथ स्टॉप होगी तो यानी कि लेटरल ब्रांचेस निकलेगी। अब ये जो आप लेटरल ब्रांच दिख रहे हैं निकल निकल रही है, वो एक के बाद अल्टरनेटली इधर से इधर भी, इधर भी, इधर भी, इधर, दोनों साइड अगर आपको ब्रांच दिखाई दे तब आप कहते हैं स्कॉर्पोइड। अगर अल्टरनेटली सिर्फ एक ही ब्रांच से जुड़ी हुई सारी ब्रांचेज हो, दोनों तरफ ना हो, तब उसको क्या कहेंगे, हेलिकॉइड, ठीक है। तो उसके बारे में मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ। तो इस तरह का आपको दिखाई देगा।
ये है Verticillaster और एग्जाम्पल के लिए फैमिली लेमियसी के अंदर आपको दिखाई देंगे Verticillaster टाइप का inflorescence. तो दोस्तों ये था स्पेशल टाइप का inflorescence जिसके अंदर आज हमने डिस्कस किया Cyathium, Hypanthodium and Verticillaster. अभी धीरे-धीरे बहुत जल्द हम इन जो बेसिक पॉइंट्स है उसको कंप्लीट करने के बाद हम फैमिलीज़ को स्टार्ट करेंगे BSc 2nd Year Botany में। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें अगर आपको इसी तरह की और भी वीडियोस चाहिए तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टाटा।